एक किसा तपका है जब रतन टाटा किसी काम के सिलसिले में जर्मनी गए हुए थे, वहाँ उन्हें एक गजब का अनुबव हुआ, जो बारत वापिस लोटने पर उन्होंने सबसे साजा किया, रतन टाटा कहते हैं, हमें लगता है कि जर्मनी एक बहुत ही विकसित देश हैं, और सब सोचते ही होंगे कि वहाँ के लोग सुकून की जिन्दगी जिते होंगे, उनके जीवन में कोई परिशानी ही नहीं है, जब हम हैंबर्ग पहुँचे तो मेरे सहयोगी एक रेस्टोरेंट में चले गए, भूख बहुत लगी थी, हमने ध्यान दिया तो अंसा खाना कैसे रोमेंटिक हो सकता है, और क्या वो लड़की इस कंजूस लड़के को छोड़ देगी, पासी में एक टेबल पर कुछ बूड़ी महिलाये भी थी, जब भी कोई डिश सर्व की जाती, तो वेटर सब महिलाओं में बाट देता, और वो पूरा खाना खा ले थ तो हमारी लोकल सहयोगी ने थोड़ा ज़्यादा खाना ओडर कर दिया, हमने खाना शुरू किया, सब का पेट भर गया, फिर भी खाने का एक तिहाई अंच टेबल पर पड़ा हुबा था, हमने खाने का बिल चुकाया, और जाने ही लगे थे, कि उन बूड़ी औरतों में से एक ने हम लोगों से अंग्रेजी में कहा, कि वो हम लोगों से नाराज है, जब हमने उनसे वज़ा पूछी, तो उन्होंने बताया कि हम लोगों ने खाना बरबाद किया है, उन बूड़ी औरतों की बात सुनकर मेरे एक सहयोगी ने कहा, हमने अपने खाने के पैसे दिया है आप कोई नहीं होती हमें कहने वाली कि हमने खाना बरबाद किया महिलाई और गुस्से में आ गए उनमें से एक महिला ने किसी को फोन लगाया कुछ देर बाद वहाँ एक व्यक्ति आया जो की सोशल सर्विस और्गनाईजिशन से था मामला समझने के बाद उसने हम पर 50 यूरो का फाइन लगा दिया यानि कि लगभग 4000 भारतिया रुपे हम सब अब खामोश थे आफिसर हमसे कठोर आवाज में बोला उतना ही ओरडर करिये जितना आप खा सके माना पैसा आपका है लेकिन संसाधन पूरे समाज के है दुनिया में ऐसे बहुत से लोग है जिनने दो वक्त की रोटी भी नसिब नहीं होती और आपके पास कोई ऐसी वज़ा भी नहीं कि खाने को यू बरबाद करे इस अमेर और विकसित देश की मानसिक्ता देखकर हम काफी लज्जित हो चुके थे हम ऐसे देश से है जो संसाधनों में बहुत समरुद्ध नहीं है कोई भी देश समरुद्ध अपने देश के लोगों की सोच से बनता है जब भी हम किसी को पाटी दे रहे होते है तो शर्मिंद किसे बचने के लिए हम बहुत अधिक मात्रा में औरर कर देते है और बाद में उस खाने को बरबाद करते है लेकिन शायद हम ये नहीं जानते कि भारत में लगबग 40% खाना बरबाद होता है और 19 करोड से भी जादा लोग हर रोज भूखे सुते है क्रिशी मंत्राले के अनुसार भारत में हर साल 50,000 करोड का खाना बरबाद होता है सच मुच कितनी सही बात कही गई है पैसा आपका है लेकिन संसाधन पुरे समाज के है सारा खेल इस रोटी का है कोई बटर लगा कर खाता है कोई सूकी ही चबा जाता है और कोई तो हर रोज इससे मिल भी नहीं पाता यसलिए खाने को बरबाद ना करे याद रखे ये खाना कईयों को नसिब नहीं होता दोस्तो इस वीडियो को लेकर आपकी क्या राई है नीचे कमेंट करके जरूर बताएगा और अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो इस वीडियो को लाइक करेगा शेर करेगा जाधा सधा लोगों तक और ऐसी ही और भी इंस्पिरेशनल वीडियोस के लिए सब्सक्राइब करें हमारी यूटुब चैनल को और फेस्बूक पर फॉलो करें हमारे पेच को धन्यवाद